नमस्कार दोस्तों, राजनीति के इस एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। और आज बात करेंगे जालौर सिरोही लोकसभा चुनाव के बारे में। हाल ही की खबरों के मुताबिक बताया जा रहा है कि जालौर सिरोही लोकसभा चुनाव में कांग्रेस से रानीवाड़ा के विधायक रतन जी देवासी को टिकट फाइनल कर दी गई है और गुप्त जानकारी के मुताबिक ये भी बताया जा रहा है कि बीजेपी से देवजी भाई पटेल की टिकट काटकर हिंदू पृष्ठ के महंत प्रतापपुरी जी महाराज को जालौर से बीजेपी के प्रत्याशी के रूप में टिकट दी गई है और सामने है कांग्रेस से रतन देवासी, जो कि एक स्थानीय वहां के विधायक हैं। तो इस बार महंत प्रतापपुरी जी महाराज की मुश्किलें और भी बढ़ने वाली है, क्योंकि अगर बाहर से कोई आदमी आए तो उसके लिए एक चुनौतीपूर्ण होता है और अगर वहाँ का स्थानीय जो नेता वहाँ से खड़ा होता है तो उसकी वहाँ पर दबदबा ज़्यादा रहता है। बीजेपी से देवजी भाई पटेल की टिकट फाइनल थी, लेकिन कांग्रेस से रतन देवासी को टिकट मिलने के बाद बीजेपी ने तुरंत बदलाव किया और हिंदू पृष्ठ के महंत प्रतापपुरी जी महाराज की टिकट फाइनल कर दी गई है जालौर सिरोही लोकसभा चुनाव से बीजेपी की ओर से। यही नज़र देखने को मिलेगी इस बार जालौर सिरोही लोकसभा चुनाव में। दोस्तों, आपके हर प्रकार की राजनीति से जुड़ी खबरें आपके बीच लाता रहूंगा। आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि अगला वीडियो मैं अपलोड करूं तो आपको उसकी सूचना मिल जाए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।